Congress ने पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में रेल हादसे को लेकर केंद्र की Modi सरकार पर कई गंभीर आरोप लगा दिए। दरअसल बीते दिन Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने एक्स अकाउंट पर एक ट्वीट पोस्ट किया और इसमें उन्होंने केंद्र की Modi सरकार से सात तीखे सवाल पूछे हैं। उन्होंने पूछा है कि ये जो घटना दार्जिलिंग घटित हुई, दर्दनाक ट्रेन हादसा वहां पर घटित हुआ, कुछ लोगों की जानें गई, कई लोग घायल हो गए, इसकी जवाबदेही किसकी है? सरकार इस पर जवाब देगी? जनता जवाब जानना चाहती है कि आखिरकार लापरवाही कहां हुई, क्योंकि इस वक्त केंद्र में नरेंद्र Modi की सरकार है। इसको लेकर मुख्य विपक्षी दल यानी Congress ने बीजेपी की सरकार से सात तीखे सवाल पूछ लिए हैं। आपको बता दें, Congress ने भारतीय रेल प्रबंधन पर इस पर आधिकारिक अपराध का आरोप भी लगाया है। Congress के अध्यक्ष ने कहा है कि केंद्र की Modi सरकार की यह लापरवाही बड़ी लापरवाही है, जिससे दार्जिलिंग में इतनी बड़ी ट्रेन दुर्घटना घटित हो गई। दरअसल Congress के अध्यक्ष ने जो सात सवाल पूछे हैं, इस पर उन्होंने लिखा है कि नरेंद्र Modi, आपको जवाब देना होगा। वहां पर जो घटना घटित हुई, आपके मंत्री वहां पर पहुंचे और वहां पर कैमरा लेकर पहुंचने के बाद वीडियो बनाए जाते हैं, ऐसा लगता है जिससे वहां पहुंचने के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। प्रधानमंत्री इस पर जवाब दीजिए। Congress के अध्यक्ष ने एक के बाद एक सात गंभीर तीखे सवाल पूछे और गंभीर आरोप लगाए। क्या कुछ कह रहे हैं Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष? सबसे पहले उनके ये सात सवाल जान लेते हैं कि Congress ने ये सात तीखे सवाल आखिर पूछे क्या है केंद्र की Modi सरकार से, और अपने ट्वीट में मल्लिकार्जुन खड़गे ने क्या लिखा है। दरअसल Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने लिखा है, जब भी कोई रेल हादसा होता है, मौजूदा रेल मंत्री जी कैमरों से लैस घटनास्थल पर पहुंचकर ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे सब कुछ ठीक हो गया हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi जी, बताइए किसकी जवाबदेही तय होनी चाहिए, रेल मंत्री की या आपकी? हमारे सात प्रश्न हैं जिनका जवाब Modi सरकार को देना पड़ेगा। क्या है Congress के वो सात तीखे सवाल, आपको हम बताते हैं। पहला, बालासोर जैसे बड़े हादसे होने के बाद बहुप्राचारित कवच सुरक्षा का एक भी किलोमीटर क्यों नहीं जोड़ा गया? दूसरा, रेलवे में करीब तीन लाख पद खाली क्यों है, उनको पिछले दस सालों से क्यों नहीं भरा गया? तीसरा, एनसीआरबी 2022 रिपोर्ट के मुताबिक रेल हादसों में 2017 से 2021 के बीच ही एक लाख लोगों की मृत्यु हो गई, इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? रेलवे बोर्ड ने हाल ही में खुद माना है कि मानव संसाधन की भारी कमी के कारण लोको पायलटों के लंबे समय तक काम करने के घंटे दुर्घटनाओं की बढ़ती तादाद का मुख्य कारण है। फिर पद क्यों नहीं भरे गए? चौथा सवाल पूछा है मल्लिकार्जुन खड़गे ने, संसदीय स्थायी समिति ने अपनी 323वीं रिपोर्ट में रेलवे सुरक्षा आयोग यानी सीआरएस की सिफारिशों के प्रति रेलवे बोर्ड द्वारा दिखाई गई उपेक्षा के लिए रेलवे की आलोचना की थी। कहा था कि सीआरएस केवल आठ फीसदी से दस फीसदी हादसों की जांच करता है, सीआरएस को मजबूती क्यों नहीं प्रदान की गई? पांचवां सवाल, सीएजी के मुताबिक राष्ट्रीय रेल संरक्षा कोष आरआरएसके में पचहत्तर प्रतिशत फंडिंग काम क्यों की गई है, जबकि हर साल बीस हजार करोड़ उपलब्ध करवाने थे? इसका पैसा रेलवे अधिकारियों द्वारा गैर जरूरी चीजों के खर्च और आराम फरमाने वाली सहूलियतों पर क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है? छठा सवाल उन्होंने पूछा, आम स्लीपर क्लास से रेल यात्रा करना बहुत महंगा क्यों हो गया है? स्लीपर कोच की संख्या क्यों घटाई गई है? रेल मंत्री ने हाल ही में रेल डिब्बों में अधिक भीड़ करने वालों के खिलाफ पुलिस बल का इस्तेमाल करने की बात कही, लेकिन क्या उन्हें नहीं पता कि पिछले साल सीटों की भारी कमी के कारण दो करोड़ सत्तर लाख लोगों को अपनी टिकटें रद्द करानी पड़ी, जो कि Modi सरकार की डिब्बों की संख्या कम करने की नीति का सीधा परिणाम है। सातवां और आखिरी सवाल Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पूछा है, क्या Modi सरकार ने 2017 और 18 में रेल बजट का आम बजट में विलय किसी भी तरह की जवाबदेही से बचने के लिए किया था? जनता इसका जवाब जानना चाहती है। स्वयं के महिमागान से Modi सरकार द्वारा भारतीय रेलवे पर की गई आपराधिक लापरवाही को बदला नहीं जा सकता, शीर्ष स्तर पर जवाबदेही तय की जानी चाहिए। तो ये सात सवाल Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र की Modi सरकार से दार्जिलिंग रेल दुर्घटना को लेकर पूछे हैं। अब देखना यह है कि इस पर, क्योंकि Congress ने अपना सवाल तो पूछ लिया है, सात तीखे सवाल, अब इस पर Modi सरकार क्या जवाब देती है यह देखना होगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.